हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे Mango Dessert की बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी शेयर करूंगी। यहाँ पे मैंने दो मैंगो को कट करके रखा हुआ था। इसमें ऐड कर दी मैं शुगर। शुगर में ली है पाँच चम्मच। अब इसके बाद थोड़ा सा दूध इसमें हम ऐड कर देंगे और इसको ब्लेंड करेंगे। इसकी हम एक प्योरी रेडी कर देंगे। यहाँ पे ब्लेंड कर दिया मैंने इसको। एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी हो गया है। मैंगो प्यूरी हमारी बन के रेडी हो गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, इसमें डाल देंगे हम दूध। आधा लीटर दूध लिया है मैंने यहाँ पे। दूध ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मिल्क पाउडर। एक कप मिल्क पाउडर लिया है मैंने यहाँ पे। इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना रहे। पहले अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर देंगे ठंडे दूध में ही। अब ये देख सकते हो आप, यहाँ पे ना हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। इसके बाद हम इसको कुक करेंगे। गरम गरम दूध में अगर आप इसको डालोगे ना तो क्या होता है, समटाइम लम्स पड़ने के चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको गैस स्टोव पे रख दिया, गैस टर्न ऑन कर दी है। अब क्या करेंगे हम इसको कि पाँच छः मिनट तक कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर, जब तक हमारा ये गाढ़ा नहीं हो जाता है। मतलब बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करना है। यहाँ पे साइड में हम इनको स्क्रैच करते जाएंगे और दूध में मिक्स करेंगे। एकदम से हमारा रबड़ीदार दूध बन के रेडी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने करीब करीब छः मिनट तक इसको पकाया है। ये देख सकते हो आप, ये हमारा दूध है ना जो थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। गैस टर्न ऑफ कर दिया मैंने। अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया था। इसके बाद जो हमने मैंगो प्यूरी बना के रखी है ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। बहुत इजी और सिंपल सी रेसिपी है, फटाफट से बन के रेडी हो जाती है। अब मैंगो प्यूरी ऐड करने के बाद हम इसमें डाल देंगे वेनिला एसेंस। काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हो या फिर और कोई फ्लेवर ऐड कर लीजिए। यहाँ पे आप केसर भी ऐड कर सकते हो इसमें थोड़ा सा, उससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। ये देख सकते हो आप, अच्छी तरह से मिक्स कर दिया मैंने यहाँ पे। अब यहाँ पे ना मैंने एक मैंगो कट करके रखा हुआ था छोटे छोटे पीसेस में, वो ऐड कर दिया मैंने। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है ना बहुत ज़्यादा पतली है। वैसे भी जब आप इसको फ्रिज में रखोगे ना, ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारी Mango Dessert है बन के रेडी है। इसके बाद आप इसको फ्रिज में रख दीजिए तीन चार घंटे के लिए और एकदम चिल्ड सर्व कीजिए। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर ट्राई करें।